नहश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सोशल नियूज मैं आपके साथ मुहम्मद अक्रम आप सभी को मैं बताना चाहूँगा देश के सबसे बड़े पत्रकार एक बर फिर तिहार जेल में जा सकते हैं उनकी पत्रकारता को लेकर कॉंग्रेस ने सवाल उठा है कॉंग्रेस एक्शन लेते हुए दिखाई दिदी लीगल नोटिस उन्हें दे दिया गया है मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा ये वही सुधीर चौधरी हैं जो तिहार जेल जा चुके हैं जिनकी फरजी पत्रकारता के वज़े से उमा खुराना को लोगों ने सरे आम पीटा था कि इनकी फरजी पत्रकारता के अगर बात की जाए ये नोटों से चिप निकालते हुए भी एक वक्त नजर आये थे दरसल मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा दो दिन पहले मैंने आपको एक खबर दिखाने की कोशिश की थी जहां पर ये इंसान सुधीर चौधरी ब्लैक एंड वाइट शो में राहूल गांदी को अपराधी गोशिप करता हुआ दिखाई दे रहा था खुले आम ये कह रहा था कि अगर एक अपराधी को पकड़ा जाता है और वह नीरा मोधी ललीट मोधी कई लोगों का नाम लेता है और कहता है कुलिस से कि मेरे से भी बड़े अपराधी है तो क्या उस अपराधी को छोड़ देना चाहिए इस तरीकी की कहानी ये मन गणत कहानी अगर बात की जाए सुनाते हुए नजर आना था जिसे स्री निवास बीवी ने उस समय शेयर किया था और अब देख सकते हैं आप ये नोटिस कॉंग्रेस के तरफ से शेयर कर दिया गया है स्रीर निवास बीवी इसे शेयर करते हुए दिखाई दे रहे अब आपको सबसे इंट्रेस्टिंग बात बताना चाहूँगा सुधीर चौदरी को लेकर ये इंसान वो इंसान है जो अब राहूल गांधी की भाषा बोलता हुआ दिखाई दे रहे इससे पहले लगातार राहूल गांधी पे सवाल उठा रहा था और अब जब लीगल एक्षन लेते हुए कॉंग्रेस दिखाई दे रहे है तो राहूल गांधी के भाषा बोल रहा है कैसे बोल रहा है आगे बताऊंगा सबसे पहले सिरी निवास क्या लिखते हुए नजर आ रहा है आपकी स्क्रीन पे रखना चाहूँ कॉंग्रेस के सिरी निवास बीवी अपने ट्विटर हंडल से लिखते हुए नजर आते है और साथ में लीगल नोटीस भी नीचे अटैच कर रखी है इसके साथ आप देख सकते हैं नीचे सुधीर चौधरी रिप्लाइ करते हुए नजर आते है और राहूल गांदी की भाषा यहां पे सुधीर चौधरी बोल रहा है मैं भारत की अवास के लिए लड़ रहा हूँ मैं हर कीमत चुकाने को तयार हुए दोस्तों सुधीर निवास बीवी ने ये कह दिया है सुधीर चौधरी से कि अब कोट में मुलाकात होगी जिस तरीके से सुधीर चौधरी ने राहूल गांदी को अपराधी घोशित किया था अपने एक प्रोग्राम के अंदर कहते वे नजर आ रहे थे हैं इंडिरेक्टली कि राहूल गांदी अपराधी है वो खुद में भी अपराध है इस तरीके की खबरे चलाना क्योंकि राहूल गांदी बहुत बड़ा चहरा है अपोजीशन का सबसे बड़ा अगर देश में कोई चहरा है तो वो राहूल गांदी है अपनी मर्यादा पत्रकारों को नहीं बूलनी चाहिए आप सवाल उठा सकते हैं आप सरकार से सवाल कर सकते हैं सवाल पूछती है उसके हाथ में पावर नहीं है चलो आप पूछ भी रहे हैं सवाल तो आप सवाल पूछिए न आप कैसे किसी को अपराधी बता सकते हैं बिना किसी सबूत के वो भी एक कहानी के द्वारा क्या यह सही था इससे पहले सुदीर वीडियो भी देख लीजेगा और उसके बाद मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा सुधीर चौधरी इसका रिप्लाइ किस तरीके से करते हुए नेजर आ रहे हैं सुरी निवास भी लिखते हुए दिखाई देते हैं यह वाली नैनो सच्चाई और उसके बाद सुधीर च प्रक्नीक कैसे काम करती हैं एंजी सी के काम करने के लिए किसी पावर सोर्स की जरूरत नहीं पड़ती यह सिगनल रिफलेक्टर की तरह काम करता है जब कोई सेटलाइट लोकेशन की जानकारी लेने के लिए सिगनल देता है एंजी सी लोकेशन से इस सिगनल को रिफलेक्ट जा सकता है अब आप उसे चाहें तो साथ तालों में भी बंद करके रखें वो ट्रैक हो जाए है बने ही करेंसी नोट ग्राउंड लेवल से 120 मीटर नीचे जोना रखा गया हूँ फिलाल इसके बाद अगर बात की जाए सुधीर चौधरी इसका भी रिपलाई करते हुए दिखाए दे रहे हैं मैं सचाई बोलता हूँ देश के खातिर बोलता हूँ और आखरी दम तक सच के रास्ते पर ही चलूँगा बहुत लंबी लिस्ट है तिहार जेल की मैं बात करूँ फेक न्यूज चलाने की बात करूँ नोट से नैनो चिप निकालने की बात करूँ ऑपोजीशन को किस तरीके से घेरा जाता है उसकी बात करूँ चाटू कारता की बात करूँ कई बाते मैं आपके सामने रख सकता हू लेकिन फिलाल मैं आपको बताना चाहूंगा मोहमध जुबायर क्या लिखते हुए नजर आ रहे हैं जो कि इनकी पुरानी ख़बर को ले से जनता के बीच में मोहमध जुबायर बताते हुए नजर आ रहे हैं कि किस तरीके से इस इंसान ने फेक निउस चलाई थी और उसके बाद उस महला के साथ क्या सलूप जनता ने किया था आपके सामने वो ट्वीट रखना चाहिए मुहमर्द जुबैर अपने ट्वीटर अकाउंट से लिखते हुए दिखाई देते हैं बाद में पुलिस ने पाया कि तुम्हारे चैनल का इस्टिंग ओपरेशन फरजी था सुधीर चौधरी राहूल गांदी को अबराधी बोलते हुए नजर आ रहे थे साथी साथ मैंने आपको बताने की कोशिश की कि अब कॉंग्रेस इनके उपर लीगर एक्शन लेने वाली है इनको नोटीस भेज दी गई है सुधीर चौधरी किस तरीके से राहूल गांदी की भाषा बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं वही भाषा सुधीर चौधरी भी बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं इससे आप किस तरीके से देखते हैं क्या ये इनसान पत्रकार है लगतार जूटी खबरे फैलाना लगतार सत्ता में जो सरकार है उसके लिए खबर चलाना जनता से सवाल पूछना आप याद करिये मोरभी ब्रीज हाथसा जब हुआ था तो ये इनसान जनता को गलत बताता हुआ नजर आ रहा था ऐसे कई एक्जांपल मैं आपके सामने रख सकता हूँ रिश्वत लेने की अगर बात की जाए पैसे की हेरा फेरी को लेकर मैं आपके सामने कई बाते रख सकता हूँ लेकिन अभी फिलाल जिस तरीके से सुधीर चौधरी के उपर लीगल एक्शन लिया जा रहा है उस पे आप अपनी परतिकिया जरूर दीजे क्या सच में आपको लगता है कि सुधीर चौधरी की पत्रकारता जो है वो पूरी तरीके से एक डिरेक्शन में जाते हुए दिखाई दे रही है इस तरीके की खबर चलाना राहूल गांदी को डायरेक्ट अपरादी गोशित कर देना क्या ये पत्रकारता है या फिर पी आर एजेंसी का काम है किसी सरकार के लिए काम करता हुआ ये इंसान नजर आ अपनी राय ज़रूर दें अगर आप खबर समझ गये हूं अगर आप समझ गये हूं कि किस तरीके से जूटी खबरे फैलाने की कोशिश की जाती है किस तरीके से कॉंग्रेस को बदनाम किया जाता है किस तरीके से ओपोजिशन को खतम करने की कोशिश की जारी है एक नारा दिया गया था कॉंग्रेस मुप्ट भारत का निरवाध उस मार्क पर अब पत्रकार कुछ चलते वे दिखाई दे रहें क्या ये सही है क्या देश में लोकतंत रहेगा अगर opposition नहीं रहेगी क्योंकि opposition ही तो लोकतंत को मजबूत करती है सक्ता में जो सरकार है दोस्तों उससे सवाल पूछती अपनी राय जरूर दें हमें बताएं आप किस तरीके से पूरी खबर को देखते हैं सुधीर चौदरी के मैं में बात करूँ उन्हें आप किस तरीके से देखते हैं गोदी मीडिया पत्रकारों को आप किस तरीके से देखते हैं आपको लगता है कि गोधी मीडिया पत्रगारों पर भरुसा किया जाना चाहिए या फिर ये पूरी तरीके से एक पार्टी के हो गए अपनी राय जरूर दें और दोस्तों अभी तक अगर आपने हमाई चैनल को सस्क्राइब नहीं किया